हेलो बच्चों, तो आज अपन डिस्कस करने वाले हैं Sequence and Series के वो सारे क्वेश्चंस जो JEE MAINS 2021 के FEB Attempt के अंदर पूछे गए हैं। इस चार्ट में आप देख पा रहे हैं ट्वेंटी फोर्थ FEB मॉर्निंग में भी एक सवाल यहाँ से है, इवनिंग के अंदर भी एक क्वेश्चन यहाँ से है। ऐसे ट्वेंटी फिफ्थ के अंदर भी मॉर्निंग और इवनिंग दोनों में एक एक सवाल है, और ट्वेंटी सिक्स्थ FEB मॉर्निंग में भी दो सवाल यहाँ से हैं और इवनिंग के अंदर भी दो सवाल यहाँ से हैं। तो यहाँ से अपने को ये आइडिया लग रहा है कि इस चैप्टर से JEE MAINS में मोर और लेस एक सवाल तो आना ही है। या मान के चलिए ऑन एन एवरेज एक सवाल तो यहाँ से पक्का पूछा जाएगा। कभी कभार जैसे आप देख पा रहे हैं दो सवाल भी पूछ लेता है, बट एक सवाल तो पक्का मानिए आप। तो अब इनको वन बाय वन डिस्कस किया जाए। स्टार्ट करते हैं विथ फर्स्ट क्वेश्चन। लेट ए एक सेट दिया है जिसका एलिमेंट एन है जो कि एक नेचुरल नंबर है और साथ में नेचुरल नंबर के साथ तीन डिजिट का है। बी सेट है इसका एलिमेंट नाइन के प्लस टू है, जो जहाँ पे दे दिया कि के यहाँ पे अगेन क्या है, नेचुरल नंबर है। सी सेट के एलिमेंट है नाइन के प्लस एल टाइप के, जहाँ पे के नेचुरल नंबर और एल यहाँ पे जीरो से नाइन में कोई भी नंबर है। If the sum of all the elements of the set A intersection B union C is 274 into 400, then L is equal to, यानी इफेक्टिवली सवाल देखने से इस पहली निगाह से तो आपको ये लग रहा है कि सेट थ्योरी का सवाल है, बट सेट थ्योरी के साथ साथ में यहाँ पे Sequence and Series के फंडे भी यूज आने, यानी अल्टीमेटली सेट्स और Sequence and Series को मिक्स करके सवाल बनाया गया है। तो सेट्स की अगर बात करें तो A intersection B union C, यानी बी यूनियन सी का फाइंड करना पड़ेगा आपको ए के साथ में इंटरसेक्शन यानी कॉमन पार्ट। देन जो सेट बनेगा उसमें जो नंबर ऑफ एलिमेंट है उन सबका सम बता दिया इसने। नंबर ऑफ एलिमेंट फाइंड नहीं करने आपको, उन एलिमेंट्स का जो सम बनेगा ना वो उसने दे दिया 274 इंटू 400। तो सबसे पहले बात करते हैं हम ए। ए में जो एलिमेंट्स आएंगे, जो नंबर्स आएंगे वो सारे नेचुरल नंबर होंगे और नेचुरल नंबर भी क्या होंगे, तीन डिजिट के होंगे। अब मुझे ए का इंटरसेक्शन फाइंड करना है बी यूनियन सी के साथ में, तो अल्टीमेटली बी और सी में जो आप नंबर्स लेने वाले हैं वो भी कौन से लेने वाले हैं, तीन डिजिट के ही नेचुरल नंबर्स, because आपको फाइनली ए के साथ में कॉमन पार्ट निकालना पड़ेगा। तो बी और सी में केवल और केवल तीन डिजिट के नेचुरल नंबर्स पे फोकस करना आपको। अब बी यूनियन सी निकालना है तो उससे पहले अपन बी की बात करते हैं एक बार। बी में जो नंबर्स हैं वो नाइन के प्लस टू टाइप के हैं, जहाँ पे के नेचुरल नंबर, वो भी अपने को केवल और केवल तीन डिजिट के नेचुरल नंबर से मतलब है, यानी तीन डिजिट के नेचुरल नंबर जो नाइन के प्लस टू टाइप के, नाइन के प्लस टू टाइप का मतलब ऐसे नंबर्स जिनको अगर नाइन से डिवाइड किया जाए तो रिमाइंडर कितना आ जाए, टू आ जाए। मीन्स जो सेट बी है उनमें अपने को तीन डिजिट के वो नंबर लेने हैं जिनको नाइन से डिवाइड करने पर रिमाइंडर क्या आ जाए, टू आ जाए।
अब सेट सी में वो सारे तीन डिजिट के नेचुरल नंबर जिनको नाइन से डिवाइड करने पर रिमाइंडर क्या आ जाए, एल आ जाए। अब एल दिया जीरो से नाइन ओपन और नंबर होना चाहिए तीन डिजिट का, इसका मतलब एल को भी यहाँ पे जीरो से नाइन के अंदर कोई ना कोई नेचुरल नंबर ही होना पड़ेगा। वो क्या है, या तो वन या टू या थ्री या फिर अप टू एट। यानी अल्टीमेटली यहाँ पे एल जो होने वाला है वो वन से लेके एट के बीच में कुछ भी हो सकता है। अब चेक करते हैं इसको सोल्व किया जाए तो let's start. B set number दिया नाइन के प्लस टू टाइप का, नाइन के प्लस टू टाइप का नंबर दिया और ये सेट बी में दे रखा है अपने को ना। अब जिनको नाइन से डिवाइड करने पर रिमाइंडर क्या है, टू आए और साथ में नंबर होना चाहिए तीन डिजिट का। तो तीन डिजिट का नेचुरल नंबर स्टार्ट होता है हंड्रेड से। अब हंड्रेड को अगर आप नाइन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, नाइन्टी नाइन पे जीरो आता है, तो डेफिनेटली वन डबल जीरो पे वन आएगा। अपने को चाहिए टू, यानी सबसे छोटा तीन डिजिट का नेचुरल नंबर जो बनने जा रहा है that will be one zero one. One zero one के बाद में कौन सा आ जाएगा, वन जीरो, ये वन वन जीरो। लास्ट तीन डिजिट का सबसे बड़ा जो नेचुरल नंबर है that will be triple nine. अब ट्रिपल नाइन को अगर आप नाइन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। अपने को चाहिए टू, तो ट्रिपल नाइन से पहले है nine nine zero, nine nine zero को अगर आप नाइन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना है, अगेन जीरो। अपने को चाहिए टू, यानी नंबर क्या हो जाएगा नाइन नाइन टू। अब ऐसे सवाल आपने प्रैक्टिस किए होते हैं कि फला नंबर से डिवाइड करने पे फला रिमाइंडर आता हो, तो ऐसे क्वेश्चंस में ऑलवेज क्या बनती है, एपी बनती है। तो ये एक एपी आपके सामने है जिसका फर्स्ट टर्म कितना है वन जीरो वन और कॉमन डिफरेंस कितना है, कॉमन डिफरेंस है नाइन। हमें अल्टीमेटली जो ये नंबर्स बनने वाले इनका सम चाहिए, तो सम निकालने से पहले इस एपी के अंदर आपको नंबर ऑफ टर्म्स निकालने पड़ेंगे। नंबर ऑफ टर्म्स आप निकालना जानते ही हैं। लेट से नंबर ऑफ टर्म आपने एन मान लिए, देन टी एन कितना है नाइन नाइन टू है, फर्स्ट टर्म कितना है वन जीरो वन, आगे सोल्व कर लीजिएगा, वहाँ से एन आपको मिल जाएगा और एन जो नंबर ऑफ टर्म्स है वो यहाँ पे मिलने वाला है आपको हंड्रेड। उसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली अपन एपी में नंबर ऑफ टर्म्स निकालना जानते हैं अपन। अब इन हंड्रेड टर्म का सम निकाल लो तो कितना बन गया हंड्रेड बाई टू यानी फिफ्टी और into A plus L, A कितना है वन जीरो वन और प्लस एल कितना बन गया नाइन नाइन टू। तो फाइनली ये सम कितना बन रहा है फाइव जीरो इंटू कितना हो जाएगा टू थ्री हो गया और ये नाइन ये टेन वन जीरो नाइन थ्री। अब अपने को जो उसने सम दिया था एक बार उसको देखें अपन। ये सम दिया two seventy four into four hundred, इसको एक बार अपन राइट में लिख लेते हैं, 274 इंटू फोर हंड्रेड। अब मेरे पास जो सम आ रहा है fifty into one zero nine three. अगर इसी फॉर्म में इसको थोड़ा अरेंज कर दूं मैं तो इसको लिखो फिफ्टी इंटू फिफ्टी इंटू कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, और ये एट इंटू कितना होगा, टू सेवेंटी फोर। थोड़ा और अरेंज का अरेंज कर लीजिए तो फिफ्टी इंटू कितना हो जाएगा, ये, ये टू आ गया यहाँ पे, देन नाइन आ जाएगा और ये twenty one, two one nine two, fifty into two one nine two. मेरे पास सम बन रहा है fifty into one zero nine three. अब यहाँ तो आपने जो सेट बी में नंबर्स आए ना उनका सम निकाला है, अभी तो आपको बी यूनियन सी भी देखना है। यहाँ पे देखिए बी यूनियन सी दिखना चाहिए, ये वाला पार्ट देखो बी यूनियन सी। ए का तो ऑलरेडी आपने जो रोल था वो चेक कर ही लिया है, उसको तो, उसको तो आपने इन्वॉल्व कर ही लिया है, बिकॉज ए में तो अल्टीमेटली ये बोला कि नंबर क्या होना चाहिए, तीन डिजिट का होना चाहिए। तो अल्टीमेटली आप बी और सी के अंदर जो नंबर्स ले रहे हैं वो तीन डिजिट के ही ले रहे हैं, तो आपने पहले से क्या ले लिया, ए के साथ में उसका इंटरसेक्शन ले चुके हैं आप। तो सेट बी में जो नंबर्स हैं उनका सम निकाल लिया आपने। अब सी में जो नंबर्स आने वाले हैं, सी में जो नंबर्स आने वाले हैं वो आने वाले हैं नाइन के प्लस एल टाइप के, जहाँ पे एल हमने डिसाइड किया वन से लेके एल एट तक। सी की बात कर रहा है, सेट सी नंबर थे नाइन के प्लस एल टाइप के, जहाँ पे जो एल होने जा रहा है वो या तो वन होगा या टू या थ्री या अप टू एट। अब चेक करते हैं कि वो टू पॉसिबल है क्या। अगर एल टू हो गया तो अल्टीमेटली यहाँ भी नंबर कौन से होंगे जो नाइन से डिवाइड करने पर रिमाइंडर टू देते हो, तो वो तो ऑलरेडी बी में आ गया ना, तो वही अगर सी में आ गया तो अगर दोनों का अपन यूनियन लेंगे तो डेफिनेटली वही नंबर तो आएंगे, तो दो बार तो उनको काउंट कर नहीं सकते आप, वो तो एक ही बार काउंट होंगे। यानी अल्टीमेटली इस बार जब सी सेट में एल आप टू रख देंगे तो नंबर नाइन के प्लस टू टाइप के, तो बी यूनियन सी के अंदर जो नंबर्स आने वाले हैं उनका सम कितना बनेगा, fifty into one zero nine three बनेगा। मेरे को सम, सम चाहिए fifty into two one nine two, इसका मतलब एल डेफिनेटली यहाँ पे टू तो नहीं होगा, एल यहाँ पे टू तो नहीं होने वाला है। अब चेक करते हैं वन होगा या थ्री या फिर अप टू एट, तो उसके लिए यहाँ पे इस कैलकुलेशन को आप ऐसे प्रोसीड करें कि तीन डिजिट के जितने भी नेचुरल नंबर हैं स्टार्ट होंगे हंड्रेड से एंड होंगे ट्रिपल नाइन पे। अब उनमें जो नंबर्स हैं वो किस टाइप के होंगे, नाइन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर या तो ज़ीरो आएगा या फिर वन आएगा या फिर टू या थ्री या फोर या फाइव या सिक्स या सेवन या एट। टोटल ये नाइन टाइप के नंबर बन रहे हैं।
जिनको नाइन से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर जीरो आए, ऐसे नंबर्स बनेंगे यहाँ पे हंड्रेड। जिनको नाइन से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर वन आए, ऐसे नंबर भी हंड्रेड बनेंगे। और जिनको नाइन से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर टू आए, ऐसे नंबर भी हंड्रेड बनेंगे। ऐसे ही बाकी जो जैसे नाइन से डिवाइड किया रिमाइंडर एट आ जाए, वो नंबर भी कितने बनने, हंड्रेड ही बनने, सारे सौ सौ नंबर्स बनेंगे। तो अब हमें ये सोचना है कि जैसे कि एल यहाँ पे वन होगा या नहीं होगा, तो लेट से एल वन हो गया मान लेते हैं एक बार के लिए। तो जब उनका जब सम निकालने जाएंगे आप, तो सम जब निकालेंगे तो अगेन एपी बननी, बननी तो एपी है। नंबर ऑफ टर्म्स कितने बनेंगे, हंड्रेड बनेंगे, इनटू क्या कर लेंगे अपन, ए प्लस एल कर लेंगे। तो अब मैं एक काम करता हूँ, उनका सम जो सम बनने वाला है उसको ऐसे प्रोसीड करते हैं अपन कि fifty into one zero nine three, ये तो सेट बी के जो नंबर्स थे उनका सम आ गया। अब सेट बी में जो नंबर्स आने वाले हैं वो रिमाइंडर या तो वन वाले या फिर थ्री वाले या फिर एट वाले, कोई ना कोई एक वाले आएंगे। अब वो नंबर्स कितने हैं, फिफ्टी हैं, तो फिफ्टी इंटू बननी क्या, ए पी बननी है, ए प्लस एल कर दूंगा और ए प्लस एल को लेट से एक बार के लिए एक्स बोल दिया। ये एक्स जो दिख रहा है ना आपको यहाँ पे, ये वो ए प्लस एल है। इक्वल टू कितना, इक्वल टू कितना है, fifty into two one nine two. अब इसको आगे सोल्व कर लेते हैं अपन, तो ये फिफ्टी तो कैंसिल आउट हो जाएगा। फाइनली यहाँ से x निकाल सकते हैं अपन, x will be कितना, two one nine two minus one zero nine three, ये निकाल लीजिए, ये बन जाएगा one zero double nine, one zero double nine. यानी जो a प्लस एल है वो कितना होना चाहिए, वन जीरो डबल नाइन। अब इसको वन बाई वन वेरीफाई कर लेते हैं अपन कि एल क्या होने जा रहा है, कि एल क्या पॉसिबल है। तो लेट से एल वन हो गया, अगर एल वन हो गया इसका मतलब नाइन से डिवाइड करने पर रिमाइंडर कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए। तो ऐसा अगर है तो सबसे छोटा नंबर क्या है, वन डबल जीरो है। और सबसे बड़ा नंबर क्या बनेगा, सबसे बड़ा नंबर ये बन जाएगा नाइन जीरो वन। अब मुझे बताओ इनका सम जो बन रहा है यही तो एक्स है, ए प्लस एल को ही तो एक्स बोल रखा है मैंने। अब जो ये ए प्लस एल क्या यहाँ पे वन जीरो डबल नाइन बन रहा है, नहीं, इसका मतलब ये पॉसिबल नहीं है। ऐसे ही एल इक्वल टू टू को तो आपको चेक करने की जरूरत नहीं, वो तो पहले ही मना कर दिया। थ्री को चेक कर लेते हैं, थ्री का मतलब रिमाइंडर आना चाहिए थ्री, सबसे छोटा नंबर क्या बन जाएगा, सबसे छोटा नंबर बन जाएगा यहाँ पे वन पे वन डबल जीरो है, टू पे वन जीरो वन और ये वन जीरो टू हो गया। और सबसे जो बड़ा नंबर होगा that will be nine zero three. क्या इनका सम आ रहा है वन जीरो डबल नाइन? नहीं, यानी पॉसिबल नहीं है। ऐसे एल इक्वल टू फोर को चेक कर लो, यहाँ पे रिमाइंडर फोर आना चाहिए, तो सबसे छोटा नंबर तीन डिजिट का that will be one zero three और सबसे बड़ा क्या हो जाएगा नाइन जीरो फोर। क्या इनका सम बन रहा है वन जीरो डबल नाइन? नहीं, पॉसिबल नहीं है ये भी। अब चेक करते हैं एल इक्वल टू फाइव को, L equal to five. देखिए सबसे छोटा नंबर 104 और सबसे बड़ा नंबर विल बी 905। यहाँ देखो सम, इस केस में सम कितना बन रहा है इनका, ए प्लस एल कितना आ रहा है one zero double nine, means यही केस बनेगा। तो एल कितना आ गया, 5 आ गया, तो answer will be 5, answer will be 5, L 5 बनेगा। तो अगेन एक JEE MAINS के पर्सपेक्टिव में ठीक सवाल है, JEE MAINS के अकॉर्डिंग ठीक सवाल मान सकते हैं इसको। देखो सेट थ्योरी और साथ में Sequence and Series को मिक्स करके सवाल पूछ लिया इसने। अगले सवाल पर चलते हैं। ये देखो JEE MAINS मतलब ये ट्वेंटी फोर्थ का ही स-, ट्वेंटी फोर्थ FEB का ही सवाल है और इवनिंग शिफ्ट में सवाल पूछा गया है। क्या बोल रहा है सवाल, the sum of first four terms of a GP is sixty five upon twelve. GP के पहले चार नंबर्स का सम दे दिया इसने, and the sum of their respective reciprocals, उन्हीं नंबर्स के रेसिप्रोकल का सम दे दिया sixty five upon eighteen. If the product of first three terms of this GP is 1, पहले तीन टर्म्स का मल्टीप्लाई 1 दे दिया, and the third term is alpha, तो 2 अल्फा पूछ लिया। बिल्कुल मतलब सवाल में कुछ भी घुमाया फिराया नहीं इसने, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल दिया, सीधा साधा सवाल। तो पहले चार टर्म्स का सम दिया, पहले चार टर्म्स का, तो फर्स्ट टर्म ए ले लेते हैं, सेकेंड टर्म ए आर ले लिया हमने, थर्ड क्या ले लिया ए आर स्क्वायर, और fourth will be A R power 4। First four terms का सम कितना दे दिया sixty five by twelve, sixty five by twelve. अब यहाँ से ए कॉमन निकाल लेंगे, देन इन्हीं के दिया रेसिप्रोकल का सम, तो one upon A plus one upon A R plus one upon A R square plus one upon, ये ए आर पावर 4 नहीं होगा भैया, ए आर पावर 3 लिखना पड़ेगा, गलती कर दी, ए आर पावर 3, और यहाँ पे बन जाएगा one upon A into R cube. ये सम कितना दिया इसने sixty five by eighteen, sixty five upon eighteen. अब इन दोनों कंडीशन को सोल्व कर लेते हैं हमें। तो फर्स्ट वाले से ए कॉमन निकाल लो, remaining part will be 1 plus R plus R square plus R power 3 equal to कितना sixty five upon twelve, equation number 1। Second वाले से कॉमन क्या निकाल लेते हैं अपन, 1 अपॉन ए कॉमन निकाल लेते हैं, और साथ में देन एलसीएम कितना निकाल लेंगे, आर क्यूब निकाल लेंगे।
क्या बचेगा, R cube plus R square plus R plus one equal to sixty five divided by eighteen. अब डेफिनेटली क्या करना चाहिए, दोनों को डिवाइड कर देना चाहिए। तो फर्स्ट को डिवाइड कर दिया हमने सेकंड से, देन ये देखो R cube plus R square plus R plus one left hand side में ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा। तो फाइनली यहाँ से जो अपने को मिलने जा रहा है that will be A square, A square into कितना आर क्यूब इक्वल टू कितना, सिक्सटी फाइव भी कैंसिल आउट हो गया, तो ये फर्स्ट बाई सेकंड किया यानी एटीन बाई ट्वेल्व आ गया। एटीन बाई ट्वेल्व का मतलब थ्री बाई टू। तो ए स्क्वायर आर क्यूब अपने को मिल रहा है three by two, A square into R cube that will be three by two. एक कंडीशन और दे रखी है इसने, if the product of first three terms, पहले तीन टर्म्स का मल्टीप्लाई दे दिया, तो पहले तीन टर्म कौन से, फर्स्ट सेकंड थर्ड, यानी A into A R into A R square equal to one. अब यहाँ से देखो क्या मिला है, यहाँ से मिल गया अपने को A square into A cube, A cube into R cube, A cube कर लेते हैं इसको, हम्म, A cube into R cube, या कहें तो A R power three equal to कितना वन। तो यहाँ से ए आर कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। अब एक कंडीशन मेरे पास ये वाली है, एक कंडीशन मेरे पास ये वाली है। लास्ट में पूछा क्या है, third term is alpha, T three, third term ये अल्फा दिया, तो थर्ड टर्म ने अकॉर्डिंग कितना है, A into R power two ही है, ये इसने अल्फा दिया। तो अपने को करना कि अल्टीमेटली थर्ड टर्म निकालना पड़ेगा, ए आर स्क्वायर निकालना अपने को। तो ए आर स्क्वायर निकालने के लिए बहुत ही आसान चीज़ है, ये लेट से बोल लेते हैं थर्ड इक्वेशन, इसको बोल दिया फोर्थ। अगर मैं थर्ड को फोर्थ से डिवाइड कर दूं, थर्ड को अगर फोर्थ से डिवाइड कर दूं तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या बचा, एक ए कट गया, एक आर कट जाएगा, तो अल्टीमेटली ये A into R power two ही आ गया। और राइट हैंड साइड कितना होगा, थ्री बाई टू अपॉन यानी थ्री बाई टू, तो ये ए आर स्क्वायर कितना है, ये तो अल्फा है, तो अल्फा थ्री बाई टू आ गया। टू अल्फा निकालना है, तो यहाँ से टू अल्फा कितना आ जाएगा, विल बी थ्री। तो एक बहुत ही आसान सवाल, जीपी में जब भी टर्म्स की बात करता है, चार टर्म तीन टर्म, तो इन जनरल जो जीपी होती है A, A R, A R square, A R cube and so on, ये टर्म्स मान सकते हैं। आसान सवाल है, आंसर विल बी थ्री। नेक्स्ट अगला सवाल देखिए, देखो क्या दिया इसने, if theta is less, theta is greater than zero, theta zero से बड़ा है और फाई जो है वो भी जीरो से बड़ा है और दोनों ही पाई बाई टू से कम भी है। दो एंगल हैं थीटा और फाई, जीरो से पाई बाई टू के अंदर इन फर्स्ट क्वाड्रेंट में। एक्स एक समीशन दिया है जिसका इनपुट है कॉस की पावर टू एन थीटा और वेरिएबल एन वेरी कर रहा है जीरो से लेके इन्फिनाइट तक। ऐसा ही वाई के लिए दिया, ऐसा ही जेड के लिए दे रखा है। देन एक्स वाई और जेड को आपस में हमें रिलेट करना है, ये सवाल है। तो वन बाई वन इन तीनों समीशन को सोल्व करना चाहिए अपने को। बात कर लेते हैं एक्स की। तो एक्स क्या था, summation of cos power two n theta, जहाँ पे एन वेरिएबल है, स्टार्ट किया इसने एन जीरो से और अप टू वेरी करेगा इन्फिनाइट तक। तो आप ये देखो एन इक्वल टू जीरो अगर पुट कर दो यहाँ पे तो ये बन गया कॉस की पावर जीरो यानी वन, टू पे वन पे कितना हो जाएगा cos square theta, then cos power four theta, आगे कार्यक्रम चलता रहेगा, इन्फिनेटली मैनी टर्म्स आने वाले हैं। और ये Series कौन सी यहाँ पे एक इन्फिनाइट जीपी है जिसका सम कितना होता है a upon one minus r. वो सम का फॉर्मूला वैलिड कब होता है, जब आर कहाँ से कहाँ तक हो, माइनस वन से वन के अंदर। अब आर माइनस वन से वन जस्टिफाई करवाने के लिए इसने वो एक कंडीशन दी होगी, देखो कौन से वाले, ये थीटा और फाई दोनों जीरो से पाई बाय टू। अगर थीटा जीरो से पाई बाय टू है तो इसका जो कॉमन रेशियो है cos square theta, cos square theta zero से पाई बाय टू ओपन में डेफिनेटली वन से कम ही होगा और जीरो से बड़ा भी होना है। तो ये डेफिनेटली आप यहाँ पे वो a upon one minus r वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं। तो ए कितना हो गया इसका one upon one minus r कितना हो गया cos square theta, that will be one over sine square theta. तो यहाँ से अगर अपने को निकालना हो साइन स्क्वायर थीटा, तो साइन स्क्वायर थीटा कितना आ जाएगा वन अपॉन एक्स। ये तो हो गया फर्स्ट सिग्मा। चलिए सेकंड पे, सेकंड दिया y equal to summation of sine power two n, y equal to summation of sine power two n, angle क्या दिया है, एंगल फाइव दे दिया इस बार इसमें, एंगल फाइव है और एन वही जीरो से लेके इन्फिनाइट तक। अगर ओपन करते हैं इसको तो एन इक्वल टू जीरो पे हो गया वन, देन कितना बनेगा साइन स्क्वायर फाइव, ऐसे ही sine power four phi up to infinitely many terms. ये भी क्या बनने जा रहा है यहाँ पे इन्फिनाइट जीपी, सम निकाल लो a upon one minus r, तो ये हो जाएगा one upon one minus sine square यानी कॉस स्क्वायर। तो यहाँ से अगर मुझे कॉस स्क्वायर फाइव लिखना पड़े तो कॉस स्क्वायर फाइव कितना हो जाएगा one over y. Third sigma देखिए, z equal to cos power two n sine power two n, okay cos power two n है और साइन पावर टू एन है, थीटा फाइव Z sine power two n और ये फाइव। एन वेरिएबल है, जीरो से चल रहा है इन्फाइनाइट तक। अगर इसको ओपन करेंगे तो ये भी इन्फाइनाइट जीपी बनेगी, सम होगा A upon one minus R, ये तो कितना हो जाएगा one upon one minus R, R यहाँ पे बनेगा cos square theta into sine square phi, ये इसका आर बनना है। अब एक्स वाई जेड को आपस में रिलेट करना है, इसका मतलब ये कॉस स्क्वायर थीटा और ये साइन स्क्वायर फाई, ये आपको यहाँ पे जो थर्ड देख पा रहे हैं ना, थर्ड वाला, आप इस थर्ड वाले में कॉस स्क्वायर थीटा और साइन स्क्वायर फाई पुट कर दो। तो मैंने निकाल रखा है sine square theta, sine square theta one upon x है, तो डेफिनेटली कॉस स्क्वायर थीटा कितना बनेगा one minus one upon x. ऐसे ही कॉस स्क्वायर फाई निकाल रखा है मैंने वन अपॉन वाई, तो यहाँ से साइन स्क्वायर फाई कितना बनेगा one minus one upon y. तो देखिए नेक्स्ट पेज पे, अरे क्या है, एक मिनट, इसी में थोड़ा सा इरेज करना पड़ेगा अपने को, आगे जगह नहीं है तो थोड़ा सा इसमें इरेज कर लेता है। ये वाला पार्ट हटा दिया और यहाँ से ये थोड़ा हटा देता है। ओके, इतने से काम चल जाएगा अपना। तो अब इसको देख लेते हैं यहाँ पे, z इक्वल टू कितना हो गया one divided by one minus ये हो जाएगा one minus one upon x और ये हो जाएगा one minus one upon y. आगे इसको एलसीएम लेके सिंप्लीफाई कर लो, तो देखो ज़रा क्या बनता है, z equal to one divided by D R part में दोनों ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन तो कट जाएगा, देन क्या बचेगा वन अपॉन एक्स बच गया, प्लस का वन अपॉन वाई हो जाएगा, minus minus plus into minus minus का हो जाएगा वन अपॉन एक्स वाई। अब डी आर पार्ट में एलसीएम निकलेगा यहाँ पे x into y, x y पहुँच गया ऊपर न्यूमरेटर पार्ट में, और डी आर पार्ट क्या बचेगा अब x plus y minus one, cross multiply कर दो तो z into x plus y minus one बराबर कितना एक्स वाई। आंसर देखो किस फॉर्म में चाहिए इसको, फोर्थ दिया गया X Y plus Z equal to X plus Y into Z, X plus Y into Z चाहिए अपने को, एक्स प्लस वाई बिल्कुल बना सकते हैं। तो ये X plus Y into Z और ये माइनस का जेड, तो ये बन जाएगा एक्स वाई प्लस जेड, ये इसका आंसर होगा। यानी ये अल्टीमेटली एक्स और वाई एंड जेड में रिलेशन बनेगा जो कि फोर्थ ऑप्शन में गिवन है, X Y plus Z equal to X plus Y into Z. तो अगेन आसान सवाल बोलेंगे इसको, बिकॉज इन्फिनिट जीपी का जो फॉर्मूला है बहुत ही सिंपल सा, A upon one minus R. तीन इन्फिनिट जीपी बना रखी है इसने। इनिशियली आपको स्टार्टिंग में देखने में सवाल भयंकर लग सकता है बिकॉज तीन सिग्मा दे रखे हैं, तो पता चले कि तीन सिग्मा है, पता नहीं क्या होगा, सोल्व होगा या नहीं होगा। पर जैसे इसको आप सवाल को सोल्व करना स्टार्ट करेंगे तो इन्फिनिट जीपी जैसे ही बनती हुई दिखेगी आपको, वहाँ से आप ट्रैक पे आ जाएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला, the minimum value of F X A power A power X, A की पावर दिया ए की पावर एक्स प्लस ए की power one minus A power X, जहां पे ए और एक्स रियल है, ए पॉजिटिव भी दिया है। अल्टीमेटली इस फंक्शन का आपको लिस्ट वैल्यू निकालना है, मिनिमम वैल्यू निकालना है। तो आप ये समझो ए दे दिया पॉजिटिव, अगर ए पॉजिटिव दे दिया तो यहाँ ये देखिए ये जो टर्म आपको दिख रहा है ये डेफिनेटली कैसा बनना है, पॉजिटिव, और ये भी कैसा बन जाएगा, पॉजिटिव, बिकॉज दोनों का जो बेस पार्ट है वो तो यही है, और पॉजिटिव नंबर की पावर चाहे कुछ भी लगाओ आप, कैसा बनना है, पॉजिटिव बनना है। तो दो पॉजिटिव नंबर्स का सम दे रखा है। तो Sequence and Series के अंदर अपन पार्ट पढ़ते हैं रिलेशन बिटवीन मीन्स, वहां पे आपको बताया जाता है कि जब भी पॉजिटिव नंबर्स का जिक्र चले, जब भी पॉजिटिव नंबर्स कहीं भी इन्वॉल्व हों और साथ में लिस्ट या फिर ग्रेटेस्ट वैल्यू की बात कर रहा हूँ, नंबर्स पॉजिटिव हों और साथ में लिस्ट या फिर ग्रेटेस्ट वैल्यू की बात चल रही हो, तो वहाँ पे रिलेशन बिटवीन मीन्स डेफिनेटली आप काम ले सकते हैं, उसका स्कोप ऑलवेज बना रहेगा। तो हमने क्या सोचा कि दोनों जो नंबर्स हैं, एक ए की पावर ए की पावर एक्स और दूसरा ए की power one minus A power X, उन्हीं नंबर्स को काम में लेके अपन क्या लगाते हैं यहाँ पे, रिलेशन बिटवीन मीन्स। अब रिलेशन बिटवीन मीन्स में जानते हैं कि A M is greater than और equal to G M and G M is greater than और इक्वल टू एच एम। तीन कंपोनेंट है A M, G M, H M, आपको कोई दो चाहिए। अब यहाँ पे इन दो का सम है, सम कौन बनाता है, ए एम, तो एक तो हो जाएगा ए एम, और जी एम में क्या होगा कि ये दोनों मल्टीप्लाई होके कांस्टेंट वैल्यू आपको दे सकते हैं, तो दूसरा कंपोनेंट अपन जी एम इस्तेमाल करेंगे। तो ये तो फिक्स कर दिया हमने कि रिलेशन बिटवीन मीन्स आपको यहाँ पे काम लेना चाहिए। तो F, F X function copy कर लेते हैं एक बार। क्या दिया इसने, ए की power A power X plus A power one minus A power X. तो इन्हीं दो नंबर्स में लगा दो A M greater than और इक्वल टू जी एम।
लेट्स से ये जो सम है इसको वैसे तो एफ एक्स ही बोल रखा है, तो इनका ए एम क्या बनेगा, इन नंबर्स का सम अपॉन टू, सम तो कितना एफ एक्स के बराबर ही है, अपॉन टू ग्रेटर देन और इक्वल टू इनका जी एम क्या बनना है, a power a power x into a power one minus a power x की पावर कितना वन बाई टू, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे टू से, तो f x will be greater than और इक्वल टू टू इंटू, अब देखो ये जो रूट का बेस पार्ट है वहाँ पे ए दोनों में सेम है, पावर ऐड होंगे तो ए पावर एक्स कट जाएगा, कितना बचेगा ये, ये बच जाएगा ए की पावर हाफ यानी रूट ए। तो एफ एक्स हमेशा टू इंटू रूट ए से बड़ा या उसके बराबर होगा, मीन्स एफ एक्स का जो लिस्ट वैल्यू है that will be two into root a. एक चीज़ आपको ज़रूर देखनी चाहिए यहाँ पे कि ए एम ग्रेटर देन और इक्वल टू जी एम में जो इक्वलिटी है, इक्वलिटी होल्ड तभी करती है जब जिन नंबर्स में आपने ए एम जी एम लगाया होता है वो नंबर्स आपस में इक्वल हो जाएं। बट JEE MAINS का सवाल है, एक बार अगर ऑप्शन देख लूँ मैं, टू इंटू रूट इसका लिस्ट वैल्यू आ रहा है और टू इंटू रूट ऑप्शन में आपको दे रखा है। बट जेई एडवांस की अगर आप बात करेंगे तो वहाँ पे कई बार ऐसे सवाल आपको मिल सकते हैं जहाँ पर अगर आप रिलेशन बिटवीन मीन से अगर लगा के उस फंक्शन का लिस्ट या ग्रेटेस्ट वैल्यू निकालने जाएंगे तो कई बार ऐसा आपको देखने को मिलता है कि जो इक्वलिटी है, यानी जिन नंबर्स पे हमने ए एम जी एम लगाया वो नंबर्स ही आपस में बराबर पॉसिबल थे ही नहीं कभी। लेट से दो नंबर थे और ये दो नंबर कभी भी इक्वल नहीं हो, एक्स की कोई ऐसी वैल्यू है ही नहीं दुनिया में जो इन दोनों नंबर्स को बराबर कर सके। इसका मतलब ये जो इक्वलिटी वाला साइन है ए एम बराबर जी एम, ये इक्वलिटी होल्ड नहीं करेगी यहाँ। मीन्स ऑलवेज क्या बनेगा, A M greater than G M, यानी एफ एक्स जो बनेगा वो always two into root A से बड़ा बनेगा, उसके बराबर नहीं आएगा। यानी अपन इस ए एम और जी एम वाले कॉन्सेप्ट से क्या बोलेंगे कि एफ एक्स जो बनेगा टू इंटू रूट ए से बड़ा होगा। तो इस वाले तरीके से उसका लिस्ट वैल्यू कमेंट नहीं कर पाएंगे अपन। बट यहाँ पे ये सीन है या नहीं, आप चेक करना चाहें तो कर सकते हैं कि दो नंबर्स ये दोनों इक्वल पॉसिबल हैं या नहीं। तो दोनों नंबर्स आपके सामने हैं, ये और ये, एक बार इनको इक्वल ले लो और वहाँ से चेक कर लो, डेफिनेटली कोई ना कोई आपको एक्स की वैल्यू पक्की मिल जानी है। आप ये खुद वेरीफाई कर लेना आप लोग। तो यहाँ पे दोनों नंबर इक्वल पॉसिबल है, अगर इक्वल पॉसिबल है मतलब यहाँ पे इक्वलिटी होल्ड करेगी, और इक्वलिटी होल्ड करने का मतलब कि एफ एक्स जो बनेगा वो टू रूट ए बी बन, बनेगा पक्का, और उससे बड़ा तो बनना ही है। तो least value of f x will be two into root a. तो अगेन बहुत ही आसान सवाल है, ए एम ग्रेटर देन और इक्वल टू जी एम, ये पक्का आपके दिमाग में आता ही है जब जब नंबर्स पॉजिटिव हों और बात करें मैक्सिमम या फिर मिनिमम वैल्यू की, तो इसका आंसर बनेगा two into root a, second option. अगले सवाल पर चलते हैं, एक मिनट, क्या दिया इसने, इन इंक्रीजिंग जीपी, जीपी है इंक्रीजिंग यानी टर्म्स लगातार इंक्रीज कर रहे हैं, बढ़ रहे हैं। The sum of the second and fifth sixth term, sum of the second and sixth term is 25 by 2। एक बार लिख लिया जाए इसको, सेकंड और sixth term T two plus T six equal to 25 by 2, and the product of third and fifth term, third and fifth term equal to ये दे रखा है इसने 25। Then the sum of fourth, sixth और eighth term, fourth, sixth और एट्थ टर्म का सम आपसे पूछ लिया इसने, बिल्कुल ठीक है। और साथ में इंक्रीजिंग जीपी दिया है, इंक्रीजिंग जीपी यहाँ बीच में कहीं साइड में मेंशन कर देते हैं नीचे, इंक्रीजिंग जीपी। ओके, तो टी टू, टी टू कितना हो जाएगा, जीपी वही मान लो A A R, A R square and so on, तो टी टू हो जाएगा ए आर और T six will be A R power five equal to कितना ट्वेंटी फाइव बाई टू, और T three into T five, T three हो जाएगा अपना A into R power two और टी फाइव हो जाएगा A into R power four equal to twenty five. तो यहाँ से देख रहे हैं यहाँ पे ये बन गया A square into R power six, या कहें तो ए इंटू आर क्यूब का स्क्वायर इक्वल टू ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ से ए आर क्यूब जो है ना वो मिल रहा है अपने प्लस या फिर माइनस फाइव। तो दो केस चलाने वाले हैं अपन, एक बार तो ए आर क्यूब को लेंगे प्लस फाइव, एक बार लेंगे माइनस फाइव। ओके, फर्स्ट वाले इक्वेशन से कॉमन निकाल लेते हैं अपन ए आर, क्या बचेगा one plus R power four equal to कितना ट्वेंटी फाइव बाई टू, ये फर्स्ट है और ये सेकंड है। तो यहाँ पे दो केस चलाते हैं वन बाई वन, देख लीजिए दोनों केसों को। केस नंबर वन लिया हमने, केस नंबर वन क्या ले रहे हैं कि ए इंटू आर क्यूब कितना बन जाए, माइनस फाइव बन जाए। तो अब क्या किया हमने, फर्स्ट और सेकंड को आपस में कर लेते हैं डिवाइड, फर्स्ट बाय सेकंड। ऐसा करने से क्या होगा, ए से ये तो कट गया, एक आर भी कट जाएगा, तो ये one plus R power four upon में कितना आ जाएगा आर स्क्वायर इक्वल टू कितना Twenty five by two upon minus five, यानी माइनस का five by two. Cross multiply करिए तो ये two plus two into r power four equal to minus five r square. इसको आगे सिंप्लीफाई करो, two r power four plus five r square plus two बराबर ज़ीरो। आर स्क्वायर में क्वाड्रेटिक बन गए तो फाइव आर स्क्वायर को ब्रेक कर लेते हैं, two into r power four plus कितना हो जाएगा ये, प्लस हो जाएगा four r square plus r square plus two बराबर जीरो। यहाँ से इन दोनों से कॉमन निकाल लेंगे, two r square remaining will be r square plus two, और यहाँ से कॉमन निकाल लिया one, r square plus two बराबर ज़ीरो। तो अल्टीमेटली यहाँ से जो आर स्क्वायर आपको मिलेगा वो या तो मिलेगा माइनस दो या फिर आर स्क्वायर कितना मिलेगा माइनस हाफ। दोनों ही पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब ये वाले केस तो पॉसिबल थी नहीं, चेक कर लिया हमने। अब चलेंगे केस नंबर टू पे, यानी ए इंटू आर क्यूब लेंगे plus five. Case number two, a into r cube लिया हमने प्लस फाइव। अगेन वही काम करो, फर्स्ट बाय सेकंड, तो फर्क क्या आएगा लास्ट में देखो, चेंज यहाँ पे आना है बस, ये वाले पार्ट पे। तो अल्टीमेटली जो क्वाड्रेटिक बनेगी यहाँ पे आ जाओ, उसमें चेंज क्या आएगा, प्लस जो फाइव आर स्क्वायर था उसकी बजाय क्या बन जाएगा माइनस फाइव आर स्क्वायर. तो two into r power four minus five r square plus कितना, कांस्टेंट क्या है, प्लस टू है ना, ये वो आर स्क्वायर में क्वाड्रेटिक हो गई। अब यहाँ देख लो, अल्टीमेटली जो आर स्क्वायर आपको मिलने वाला है वहाँ मिल रहा था माइनस का, मिलेगा प्लस का, क्या मिलेगा, एक तो प्लस टू और एक प्लस हाफ, प्लस टू और प्लस हाफ। अब जीपी दिया है अपने को इंक्रीजिंग, इंक्रीजिंग जीपी दे रखा है तेरे को, टर्म्स लगातार बढ़ने चाहिए, इसका मतलब ये तो पॉसिबल नहीं है, यही होगा। आर स्क्वायर आ गया टू, आर स्क्वायर टू आ गया। अब देखो निकालना क्या अपने को, फाइंड क्या करना है, T four plus T six plus T eight बनाइए जरा एक बार, T four plus T six plus T eight. T four कितना है, a into r power three, T six a into r power five plus T eight a into r power seven. अब ये देखो a r cube, a r cube तो फाइव है ना ऑलरेडी यहाँ पे, तो ये तो डायरेक्टली पुट कर दो, और a into r power five plus a into r power seven, इन दोनों से कॉमन निकाल लेते हैं अपन, क्या a into r power five common निकाल लें, क्या बचेगा, यहाँ बच गया वन और यहाँ बच गया r power two. R square निकाल रखा है टू, तो आर स्क्वायर यहाँ पे टू फिट कर दो, तो फाइव प्लस ये वन प्लस आर स्क्वायर कितना हो जाएगा, one plus r square will be one plus two यानी three into a r power five. तो ए आर पावर फाइव को थोड़ा सा स्मार्टली ऐसा लिखो आप, इसको ऐसा लिख दिया a into r power three लिख दिया और साथ में आर पावर टू आ गया। अब ए इंटू आर क्यूब पता है अपने को फाइव है, तो ये बन जाएगा five plus three into five into two, कितना बन गया दोनों से फाइव, चलो इसमें क्या है तो ऐसे हो गया टेन हो गया और ये थर्टी यानी सम बन जाएगा thirty five, answer will be thirty five. देखो जरा थर्टी फाइव दे रखा ऑप्शन नंबर थ्री में। तो अगेन बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल है, ये जीपी के इन टर्म्स का ये सम था, इनका ये मल्टीप्लाई था, फिर लास्ट में कुछ सम पूछा है इसने, थोड़ी सी कैलकुलेशन है, बाकी सवाल आसान है। Next, the sum of the infinite series, एक इन्फिनाइट Series दे रखी है आपको, उसका सम पूछ लिया। अब ये इन्फिनाइट Series आप ध्यान से देखिए, आप पढ़ते हैं ए जीपी, ए जीपी अगर एपी और जीपी के करस्पॉन्डिंग टर्म्स को मल्टीप्लाई कर दें तो बन जाती है ए जीपी। अब ए जीपी का जो मेथड है वो अपन कहीं और भी इस्तेमाल करते हैं कि जब आपको दो Series मल्टीप्लाई में दे रखी हो जिसमें से एक तो जीपी हो और दूसरी चाहे एपी हो या एपी नहीं हो, अपन मेथड वही निकालते हैं सम निकालने के लिए जो ए जीपी वाला होता है। तो यहाँ देखिए जीपी क्या चल रही है, one, one by three, one by three square and so on. But जो दूसरी Series है वो क्या चल रही है, वन टू सेवन ट्वेल्व, ये यहाँ पे एपी नहीं है। तो सवाल ए जीपी का नहीं है, सवाल इसमें है दो Series मल्टीप्लाई में जिसमें एक तो है जीपी और दूसरी कोई नॉन Series नहीं है, यानी एपी तो कम से कम नहीं हो, बट मेथड अपना वही रहेगा जो ए जीपी वाला होता है। तो करते हैं सिंप्लीफाई। लेट से इस सम को बोल दिया एस मैंने, तो इधर लिखा one plus two by three plus seven upon three square, seven upon three square plus twelve upon three cube plus seventeen upon three power four, आगे चलता रहेगा। एक टर्म और कॉपी कर लेते हैं, twenty two upon three power five, twenty two upon three power five. Infinitely मैंने टर्म्स दे रखे हैं इसमें। तो मेथड क्या है कि जो जीपी का कॉमन रेशियो होता है उससे दोनों साइड में मल्टीप्लाई करते हैं। लेट्स सी फर्स्ट इक्वेशन है, जीपी चल रही है one, one upon three, one upon three square and so on, common ratio इसका बनेगा वन अपॉन थ्री। तो वन अपॉन थ्री से दोनों साइड को करना है मल्टीप्लाई, तो ये S into one by three will be S by three, और राइट हैंड साइड को वन अपॉन थ्री से मल्टीप्लाई करके आपको एक टर्म आगे धक्का मार देना, शिफ्ट कर देना है। और शिफ्ट करने से सम पे कोई फर्क पड़ना नहीं, बिकॉज आप वन प्लस टू चाहे प्लस ए पे पढ़िए या one plus two plus B पे पढ़िए, आप बनना थ्री होता है, सम पे कोई फर्क नहीं पड़ना शिफ्ट करने से। वन अपॉन थ्री से किया मैंने इंटू, तो वन तो बन गया वन अपॉन थ्री, ये यहाँ पे आ जाएगा। केवल एक टर्म शिफ्ट कर रहा हूँ, वो शिफ्ट इसलिए कर रहा हूँ बिकॉज आगे जब मैं कैलकुलेशन करने जाऊँगा वो थोड़ी आसान बन जाएगी। प्लस टू अपॉन थ्री कितना बन जाएगा, टू अपॉन थ्री स्क्वायर। अब साफ साफ दिख रहा है कि जो सिमेट्रिक टर्म्स है वो ऊपर नीचे लाने के लिए शिफ्ट कर किया है मैंने, जिससे कि जिसमें अपॉन में थ्री दिख रहा है वो अपॉन ऊपर और नीचे सेम बन जाए, अपॉन में थ्री स्क्वायर वो भी ऊपर नीचे सेम आ जाए। सेवन अपॉन थ्री स्क्वायर क्या बनेगा, seven upon three cube, then twelve upon three power four, आगे चलता रहेगा। इक्वेशन नंबर टू, दोनों का डिफरेंस करेंगे तो first minus second, S minus S by three will be two into S by three, right hand side में वन के नीचे कुछ भी नहीं यानी वन बन गया difference. Two by three minus one by three it will be one upon three, plus seven upon three square plus minus two upon three square हो जाएगा five by three square, plus again कितना हो जाएगा ये बारह सात यानी पाँच अपॉन थ्री क्यूब, सत्रह माइनस बारह again five upon three power four and so on. अब यहाँ देखिए आप ये terms upon third term onwards upon में सब में फाइव चल रहा है, फर्स्ट और सेकंड टर्म में ऐसा अपॉन में फाइव नहीं है, मतलब ये न्यूमरेटर पार्ट में फाइव नहीं है, अपॉन में न्यूमरेटर पार्ट में फाइव नहीं है। तो ये दो टर्म अपने को दिक्कत कर रहे हैं, इनको अलग कर दिया मैंने। तो one plus one by three कितना हो जाएगा, one plus one by three will be four by three. और आगे जो ये आपको सीरीज दिख रही है वो क्या यहाँ पे जीपी है, और जीपी भी कौन सी, इन्फिनाइट जीपी। सब निकाल लेते हैं, formula A upon one minus R, तो ए तो कितना हो गया इसका फाइव अपॉन थ्री स्क्वायर यानी five upon nine upon one minus R, R कितना है इसका, आर बन जाएगा वन अपॉन थ्री। इसको आगे कर लिया जाए सिंप्लीफाई, तो ये बन जाएगा four upon three plus one minus one by three कितना हो गया two by three, two by three, तो ये फाइव बाई नाइन है और अपॉन में कितना है टू बाई थ्री यानी होगा थ्री बाई टू। तो अल्टीमेटली ये बन जाएगा यहाँ पे फोर बाई थ्री प्लस कितना हो गया थ्री यानी five by six, five by six. ये बन रहा है मेरे पास two S by three, two S by three will be four by three plus five by six. इसको आगे सिंप्लीफाई कर लो, एलसीएम निकाल लेंगे यहाँ पे वापस, कितना आ जाएगा सिक्स, ये बन गया एट प्लस कितना हो जाएगा फाइव यानी थर्टीन बाई सिक्स, ये कटा थ्री यानी टू, टू से कर देंगे डिवाइड, तो फाइनली जो एस सम हमें रिक्वायर्ड था that will be thirteen by four. तो थर्टीन बाई फोर इस Series का सम बनने वाला है। चेक करें option, thirteen by four option first में दे रखा है। तो अगेन अगर ए जी पी पढ़ रखी है हमने तो ए जी पी के कॉन्टेक्स्ट में ऐसे सवाल आपने डेफिनेटली देखे होंगे जहाँ पे एक Series जीपी है और दूसरी Series नॉन एपी है। अगर उनको मल्टीप्लाई करके बना, सवाल बना दिया जाए तो उसका सम भी अपन ए जी पी वाले तरीके से ही निकाल सकते हैं। मेथड देखो बिल्कुल सेम लगाया हमने, तो इस टाइप के सवाल ऑलरेडी बना रखे होंगे आप लोगों ने, तो इसको आसान की कैटेगरी में डालना चाहिए अपने को। इजी क्वेश्चन है, कैलकुलेशन भी बहुत कम है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The total number of four digit numbers whose greatest common divisor, greatest common divisor, GCD की बात कर रहा है, greatest common divisor with 18 is 3। चार डिजिट के ऐसे कितने नंबर्स होंगे, उनका सम नहीं पूछ रहा है। पहली बात तो सवाल जब भी पढ़े ना आप वर्ड टू वर्ड पढ़िए, पता चले जल्दबाजी में आपने यहाँ पे उन नंबर्स का सम निकाल दिया, बट यहाँ पे उसने काउंट पूछा, देखो टोटल नंबर्स, नंबर क्या काउंट होगा उनका। तो ऐसे चार डिजिट के कितने नंबर्स होंगे जिनका 18 के साथ में, 18 के साथ में ग्रेटेस्ट कॉमन डिविजर, सबसे बड़ा डिविजर क्या आता हो, 3 आता हो। ओके, तो 18 जो है वो 3 से डिविजिबल है, ओके। अब जो चार डिजिट का नंबर आएगा वो भी डेफिनेटली 3 से डिविजिबल होना चाहिए, बिकॉज 3 उसका मल्टीपल होना चाहिए ना, तभी तो उन दोनों का जो कॉमन डिविजर है वो 3 बन पाएगा। अब ये बोला कि सबसे बड़ा जो कॉमन डिविजर है वही क्या बनना चाहिए, 3 बनना चाहिए। तो अब आप ये बोल रहे हैं कि जो आपका 4 डिजिट का नंबर है उसमें एक जो फैक्टर है वो तो क्या आना चाहिए, 3 होना ही चाहिए, यानी that number should be divisible by 3। अब अगर कोई नंबर 3 से डिविजिबल है तो या तो वो ऑड होगा या फिर इवन होगा। अगर लेट से वो नंबर इवन हो गया, 3 से डिविजिबल तो है बट वो नंबर इवन हो गया, इवन होने का मतलब डेफिनेटली उसके अंदर एक फैक्टर 2 भी आ जाएगा, एक 3 है और एक 2 है, अगर उनको मल्टीप्लाई कर दूं तो बन गया 6, यानी वो जो नंबर है उस केस में वो 6 से भी डिवाइड होगा।
तो सिक्स से वो नंबर डिवाइड हो गया और ये जो एटीन आपको दे रखा है क्या वो भी सिक्स से डिवाइड हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। इसका मतलब सिक्स क्या बन रहा है, उनका कॉमन डिविजर बन रहा है। और आप बोल रहे हैं कि सबसे बड़ा क्या बनना चाहिए, थ्री बनना चाहिए, और मैंने दिखा दिया सिक्स भी बन रहा है। तो इसका मतलब ये निकलता है कि जो नंबर चार डिजिट का है वो तीन से डिविजिबल तो है बट इवन नहीं होना चाहिए। तो बाय डिफॉल्ट इसका मतलब क्या निकल रहा है कि जो नंबर है चार डिजिट का वो तीन का मल्टीपल यानी तीन से डिविजिबल भी होना चाहिए और साथ में कैसा होना चाहिए, ऑड होना चाहिए। अब इसी को लेके इसको सिंप्लीफाई कर लिया जाए। Number should be divisible by three and कैसा, ऑड, और चार डिजिट का होना चाहिए। चलो ठीक है, सोल्व करते हैं। चार डिजिट के नंबर स्टार्ट होते हैं वन थाउजेंड से, और वन थाउजेंड तीन से डिविजिबल तो नहीं है। उसके बाद में आता है एक हज़ार एक, एक हज़ार एक भी तीन से डिविजिबल नहीं है। फिर आता है एक हज़ार दो, एक हज़ार दो तीन से डिविजिबल तो है बट इवन है, अपने को चाहिए और वो भी नहीं चलेगा। एक हज़ार दो के बाद में कौन है, एक हज़ार तीन, वो अगेन तीन से डिविजिबल नहीं है। एक हज़ार चार तीन से डिविजिबल नहीं। एक हज़ार पाँच, one zero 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 five, one double zero five, ये तीन से डिविजिबल है और साथ में और भी है, तो ये वो सबसे छोटा नंबर होगा। उसके बाद में क्या आएगा, उसके बाद में आ जाएगा पाँच के बाद में आठ, आठ इवन वाला हो गया यानी three eleven, one zero one one, ये चलता रहेगा। सबसे बड़ा number nine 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 nine, odd भी है और साथ में तीन से डिविजिबल भी है। तो आप ये देखेंगे ये यहाँ पे क्या बनने जा रही है, एपी बनने जा रही है। अब इस एपी का फर्स्ट टर्म क्या है, वन जीरो जीरो फाइव है। लास्ट टर्म क्या है, फोर टाइम नाइन। आपको नंबर ऑफ टर्म्स निकालने हैं, नंबर ऑफ टर्म्स आप इजीली निकाल पाएंगे। नंबर ऑफ टर्म्स आ जाएंगे यहाँ पे थाउजेंड, ये थाउजेंड नहीं आएंगे, थाउजेंड नहीं आएंगे इसमें, नंबर ऑफ टर्म्स आएंगे इसमें one five double zero. Number of terms मैं यहाँ पे नहीं निकाल रहा हूँ बिकॉज उसमें एज सच कुछ दिक्कत नहीं आनी है। फर्स्ट टर्म ए हो गया, नंबर ऑफ टर्म्स आपने एन मान लेने हैं, कॉमन डिफरेंस डी कितना हो गया, one zero one one minus one zero zero five यानी सिक्स, कॉमन डिफरेंस सिक्स हो गया। और नंबर ऑफ टर्म्स आपने एन मान लिए, फर्स्ट टर्म वन जीरो जीरो फाइव हो गया और लास्ट टर्म यानी एन वा टर्म क्या हो गया, फोर टाइम नाइन। तो A plus N minus one into D बराबर कितना, फोर टाइम नाइन, जहाँ पे ए पुट कर दो, डी पुट कर दो, एन निकाल लो और एन आपको मिलने वाला पंद्रह सौ। अब देखो दिक्कत क्या है इसके अंदर, दिक्कत इसमें एक ही है कि ये जो नंबर्स हैं, जैसे बात करूँ मैं नाइन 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 की बात कर लेता हूँ सबसे बड़े वाले की, वो नंबर तो नाइन से डिविजिबल भी है। तो अगर ये नंबर नाइन से डिविजिबल है और आपका जो एटीन जो नंबर था वो एटीन भी क्या है, नाइन से डिविजिबल है, तो अब इसके अंदर जो कॉमन फैक्टर आ रहा है, कॉमन जो डिविजर आ रहा है वो नाइन भी आ रहा है। और आप ये बोलें कि सबसे बड़ा कॉमन डिविजर शुड बी थ्री और यहाँ तो बन रहा है नाइन, इसका मतलब ये नंबर नहीं चलेगा। तो यहाँ से अपने दिमाग में क्या जाना चाहिए कि इन नंबर्स में से वो सारे नंबर आपको हटाने पड़ेंगे जो नाइन से क्या हों, डिविजिबल हों। तो ये जो नंबर्स हैं पंद्रह सौ आपने लिखे हैं उनमें से वो सारे हटा दीजिए जो नाइन से डिविजिबल हों, तो उनको अलग से निकाल लेते हैं अपन। तो इन नंबर्स में वो सारे नंबर्स जो नाइन से डिविजिबल हों, स्टार्ट कहाँ से होंगे? स्टार्ट होंगे वन जीरो वन सेवन से, क्योंकि वन जीरो वन वन बना, वन जीरो वन वन के बाद में क्या बनेगा, वन जीरो वन सेवन बनेगा, और one zero one seven nine से डिविजिबल है। उसके बाद में आ जाएगा नेक्स्ट वन जीरो थ्री फाइव, और लास्ट सबसे बड़ा जो है वो तो आप देख ही पा रहे हैं नाइन नाइन नाइन। ये अगेन एक एपी बननी है, नंबर ऑफ टर्म्स निकाल लो सेम तरीके से, नंबर ऑफ टर्म्स यहाँ पे आ जाएंगे फाइव डबल जीरो। अब आपको चाहिए जिनमें सबसे बड़ा यानी कॉमन डिविजर है क्या हो, थ्री हो, तो ये जो पाँच सौ है आपको ऊपर वाले में से माइनस करने पड़ेंगे, तो आंसर विल बी कितना, वन थाउजेंड। यानी एक हज़ार ऐसे नंबर्स होंगे जो चार डिजिट के होंगे जिनका एटीन के साथ में जीसीडी ग्रेटेस्ट कॉमन डिविजर क्या बनेगा, थ्री बनेगा। तो सवाल तो आसान ही है बट थोड़ा सा थोड़ा सा ट्रिकी बोल सकते हैं। जितना आसान सवाल लग रहा है ना ये, उतना एग्जाम सीन में मे बी ना हो, ऐसा पॉसिबल है। Next, if the arithmetic mean and geometric mean of the pth and qth terms of the sequence, एक sequence दे दी इसने minus sixteen, eight, minus four, plus two and so on. Sequence definitely देखने से ही मालूम चल रहा है Sequence कौन सी है, जीपी है, जिसका कॉमन रेशियो कितना है एट अपॉन माइनस सिक्सटीन यानी माइनस हाफ है। फर्स्ट टर्म कितना है माइनस सिक्सटीन। अब क्या बोला इसने कि इस Sequence का जो पीवा टर्म बनेगा एंड जो क्यूवा टर्म बनेगा उन दोनों का जो अर्थमेटिक मीन बनेगा एंड ज्योमेट्रिक मीन बनेगा वो इस क्वाड्रेटिक को सेटिस्फाई कर रहे हैं। मीन्स वो जो ए एम है उन दोनों टर्म्स का एंड जो जी एम है वो इस क्वाड्रेटिक के क्या है, रूट्स है। और क्वाड्रेटिक जो आपको दे रखी है उसके डेफिनेटली आप रूट्स निकाल सकते हैं इजीली। तो रूट्स निकाल लेते हैं पहले, क्वाड्रेटिक के रूट्स निकाल लिए जाए। क्वाड्रेटिक दिया four x square minus nine x plus five, four x square minus nine x plus five बराबर जीरो।
तो ब्रेक कर लेते हैं नाइन को, तो ये बन गया फोर एक्स स्क्वायर माइनस पाँच प्लस चार, माइनस पाँच प्लस चार यानी माइनस प्लस फोर एक्स लगा दो और माइनस फाइव एक्स, ये क्या कर दिया अभी, गलत कर दिया ना, माइनस दोनों का ही माइनस लेना पड़ेगा, दोनों ही माइनस, ठीक है, प्लस फाइव, अब ओके। तो इन दोनों से कॉमन क्या आ जाएगा, फर्स्ट टू से four x, remaining will be x minus one, यहाँ से कॉमन निकाल लिया माइनस फाइव यानी एक्स माइनस वन, तो x minus one common, remaining factor will be four x minus five बराबर कितना जीरो। तो यहाँ जो रूट्स अपने को मिल रहे हैं that will be one and five by four. अब इनमें एक ए एम है दूसरा जी एम, और आप जानते हैं कि ए एम जो होता है ना वो जी एम से क्या होगा, बड़ा होगा। तो ये वाला तो ए एम है और ये वाला क्या है, जी एम। ओके, तो किसी भी एक पे काम कर लेते हैं। अपने को पूछा क्या इसने, पी प्लस क्यू पूछा है। तो अगर मैं जो दो टर्म्स हैं टी पी और टी क्यू उनका जी एम निकालूं, जी एम क्या बनेगा, T P into T Q का रूट, ये बन गया जी एम, और जी एम हमने कितना निकाल दिया, वन निकाल दिया। तो यहाँ से T P into T Q squaring कर दिया तो कितना आ गया, वन आ गया। टी पी उस Series का पीवा टर्म कितना बन जाएगा, ए कितना था minus sixteen into R, R कितना था अभी माइनस हाफ था ना, तो माइनस हाफ की power P minus one into T Q, A है minus sixteen into R minus half की power Q minus one equal to plus one. अब इसको आगे सिंप्लीफाई कर लेते हैं, minus sixteen into minus sixteen will be sixteen का स्क्वायर, सिक्सटीन will be to की पावर फोर इंटू टू की पावर एट हो गया, और ये माइनस हाफ बेस से में मर्ज होगा तो ये बनेगा P plus Q minus two equal to plus one. Cross multiply करेंगे तो टू की पावर एट राइट हैंड साइड में बन जाएगा यहाँ पे माइनस टू की power P plus Q minus two. अब ज़्यादा कुछ मैथ्स लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है, सिंपल ऑब्जर्व करिए कि लेफ्ट हैंड साइड में टू की पावर एट है तो राइट हैंड साइड में पी प्लस क्यू मेरे को निकालना है, तो पी प्लस क्यू क्या रखा जाए कि राइट हैंड साइड भी टू की पावर एट ही बन जाए। डेफिनेटली पी प्लस क्यू के पास केवल एकमात्र चॉइस है, दैट इज टेन। टेन पे कितना बनेगा, टेन माइनस टू एट, और माइनस टू की पावर एट को आप टू की पावर एट लिख सकते हैं, तो पी प्लस क्यू बन जाएगा यहाँ पे एट।
एट, अरे एट नहीं, क्या बोल रहे हैं, पी प्लस क्यू तो टेन ही है, पी प्लस क्यू तो टेन ही है, बिल्कुल सही, टेन इसका आंसर हो जाएगा। तो ये ट्वेंटी सिक्स इवनिंग शिफ्ट का सवाल है। ओके नेक्स्ट देखते हैं कुछ है क्या, बस कंप्लीट। तो इसी के साथ ये डिस्कशन अपना कंप्लीट है।